नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे कि सातवें चरण का opinion poll के बारे में, जिससे आप सभी जो चरण हो चुके हैं, जबकि एक चरण मात्र बाकी जो है सातवां चरण, जो पहली जून को होना है। तो ऐसे में किस पार्टी का पलड़ा भारी रहेगा और किस पार्टी का पलड़ा नहीं भारी रहेगा, आज के इस वीडियो में आपको एकदम सही ज़मीनी सर्वे सटीक लेकर आया हूँ, जिससे आप जान जाएँगे किस पार्टी का पलड़ा भारी रहेगा। ऐसे में आपको बता दूँ कि यहाँ पे Lok sabha चुनाव में जो छठे पेज का जो चुनाव शनिवार को हो चुका है, सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश में, यानी टोटल अंठावन सीटों पे जो है वोटिंग हुई थी, जिसमें चुनाव आयोग के मुताबिक शनिवार को अंठावन सीटों पे जबकि चुनाव जो हुआ था उसमें मात्र इकसठ प्रतिशत ही वोटिंग हुई थी, जिसमें इकसठ प्रतिशत वोटिंग हुई थी, जिसमें सबसे ज़्यादा जो है मतदान हुए थे पश्चिम बंगाल में टोटल अस्सी प्रतिशत मतदान हुए थे, जबकि सबसे कम जो मतदान हुए थे जम्मू कश्मीर में हुए थे। जम्मू कश्मीर में मात्र चौवन प्रतिशत ही मतदान हुए थे। तो मैं यहाँ पे टोटल मैं आपको बता दूँ कि छप यहाँ पे अंठावन सीटों पे वोटिंग हो चुकी है, जबकि छठवां चरण कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे में मात्र एक चरण जो बाकी है, जो पहली जून को होने वाला है। तो ऐसे में पहली जून का जो चुनाव चरण का चुनाव है, किस पार्टी का जो है पलड़ा भारी रहेगा, इस सर्वे के माध्यम से, सही सटीक सर्वे के माध्यम से आप जान जाएंगे। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे एकदम सही और सही सही सटीक यहाँ सर्वे पोल आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम बता देते हैं कि आपको सबसे पहले उत्तराखंड राज्य, उत्तराखंड राज्य में किस पार्टी का जो पलड़ा भारी रहेगा और किस पार्टी का सुपड़ा साफ रहेगा। उत्तराखंड एक ऐसा राज्य जिसमें पाँच सीटें अवेलेबल है, तो पाँच सीटों में किस पार्टी का किस किस सीट कितने सीटों पे जो दबदबा रहेगा। तो वहाँ पे उत्तराखंड में हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे बीजेपी को मात्र एक सीट है, जबकि कांग्रेस को चार सीटें पे कब्जा देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में उत्तराखंड में जो है बीजेपी का सुपड़ा साफ होते नजर दिखाई दे रहा है, जबकि वहाँ की जो पार्टियाँ हैं उत्तराखंड की, उनके पक्ष में कोई भी सीट जाते हुए नहीं नज़र आ रहा है। तो ऐसे में उत्तराखंड में जो है कांग्रेस का बढ़त दिखाई होते दे रहा है। हम लोग बात कर लेते हैं दूसरे राज्य की, जैसे दूसरा राज्य मान लेते हैं मेघालय। मेघालय एक ऐसा राज्य है जिसमें दो सीटें हैं, दो सीटों में जिसमें एक सीट पे बीजेपी ने कब्जा जमाया है, जबकि दूसरा सीट पे कांग्रेस जो है कब्जा जमाया था। ऐसे में दोस्तों यहाँ पे किसकी होगी जीत और किसकी होगी हार, ये तो सातवें चरण का चुनाव जबकि चार जून को ही पता चलेगा। ऐसे में सही सटीक opinion poll में आपको बता रहा हूँ कि बीजेपी को मात्र एक सीट है, जबकि कांग्रेस को भी वहाँ पे एक सीटें मिलने की संभावना है, ऐसा बताया जा रहा है एक सर्वे के माध्यम से। आप जान सकते हैं कि यहाँ पे दूसरा राज्य दूसरा राज्य यहाँ पे दिल्ली है। दिल्ली में आप जानते हैं कि आम आदमी पार्टी यानी अरविंद केजरीवाल जो है मुख्यमंत्री हैं। इस समय वहाँ दिल्ली में टोटल सात सीटें हैं, तो सात सीटों में जबकि बीजेपी को मात्र दो सीटें मिल सकती हैं, जबकि वहीं कांग्रेस को पाँच सीटें। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे दिल्ली में आम आदमी पार्टी यानी अरविंद केजरीवाल जो मुख्यमंत्री दो दो बार से रहे हैं, इसलिए यहाँ पे कांग्रेस को यहाँ से बहुत ही सपोर्ट मिल रहा है। तो ऐसे में जो है कांग्रेस को यहाँ पे पाँच सीटें मिल सकती हैं और जबकि बीजेपी को अरविंद केजरीवाल की वजह से यहाँ पे मात्र दो सीटें मिलेंगी। तो ऐसे में दिल्ली में यानी दिल्ली जो है उत्तर यहाँ पे भारत की राजधानी है दिल्ली, तो ऐसे में कांग्रेस का दबदबा दिल्ली में बना रहेगा। तो ऐसे में जो है यहाँ पे कांग्रेस का दिल्ली में बढ़त होते हुए नजर आ रहा है। हम लोग बात कर लेते हैं हरियाणा राज्य का। हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहाँ पे दस सीटें हैं। तो दस सीटों में दोस्तों यहाँ पे बीजेपी को पाँच सीटें, जबकि कांग्रेस को भी पाँच ही सीटें मिलेंगी। हरियाणा राज्य में जो अदर पार्टियाँ हैं उनको कोई भी यहाँ पर सीट न मिलने की संभावना है। ऐसे में बीजेपी को मात्र पाँच सीटें, जबकि कांग्रेस को भी मात्र पाँच सीटें यहाँ पर मिलेंगी। हम लोग बात कर लेते हैं कि दूसरे राज्य की, कर्नाटक की। कर्नाटक एक ऐसा राज्य है जहाँ पे आपको अट्ठाईस यहाँ पे अट्ठाईस सीटें हैं। अट्ठाईस सीटों में यहाँ पे बीस सीटों पे जो बीजेपी ने अपना दबदबा बना के रखा है, जबकि पाँच सीटें कांग्रेस और तीन सीटें अदर पार्टियाँ। तो ऐसे में कर्नाटक में जो बीजेपी को यहाँ पे बहुत ही जो है मजबूती नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बीजेपी को वहाँ से बीस सीटें पे यहाँ पे संभावना है बीस सीटें जीत सकती है, जबकि कांग्रेस जो है पाँच सीटें वहाँ से जीत सकती है और अदर पार्टियाँ भी वहाँ से तीन सीटें निकाल सकती हैं। तो ऐसे में कर्नाटक में बीजेपी का जो है बहुत ही मजबूती दिख रहा है। हम लोग बात कर लेते हैं आंध्र प्रदेश राज्य की। आंध्र प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहाँ पे पच्चीस सीटें आपको देख, पच्चीस सीटें हैं। पच्चीस सीटों में जबकि वहाँ पे बीजेपी को बारह सीटें और जबकि कांग्रेस को दस सीटें और अन्य के खाते में मात्र तीन सीटें। तो ऐसे में आंध्र आंध्र प्रदेश में हम देख सकते हैं कि बीजेपी यहाँ भी जो है कांग्रेस और अदर पार्टियों से अधिक अधिक यहाँ पे सीट पे जो है दबदबा बनाए रखा है। तो ऐसे में आंध्र प्रदेश में बीजेपी का ही दबदबा रहेगा। हम लोग बात कर लेते हैं केरल राज्य की। केरल राज्य में जो है बीस सीटें अवेलेबल हैं। तो बीस सीटों में किन किन सीटों पे किसकी सरकार बन सकती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे केरल में भी बीजेपी को बारह सीटें, जबकि कांग्रेस को मात्र आठ सीटें से ही संतुष्ट करना पड़ेगा। ऐसे में जो केरल की अदर पार्टियाँ उनको कोई भी सीट न मिलने की संभावना है और यहाँ पे कांग्रेस को मात्र आठ सीटों से ही, यानी इंडिया इंडिया यहाँ पे आठ सीटों से ही इसको संतुष्ट करना पड़ेगा। हम लोग बात कर लेते हैं असम राज्य की। असम एक ऐसा राज्य है जहाँ पे चौदह सीटें अवेलेबल हैं। तो चौदह सीटों में बीजेपी वहाँ पे आठ सीटों पे ही अपना दबदबा बनाए रखा है, जबकि कांग्रेस मात्र छः सीटों पे ही दबदबा बनाए रखा है।
और असम के अदर जो पार्टियाँ हैं उनका कोई भी यहाँ पे सीट न निकलने की संभावना है। तो ऐसे में कांग्रेस भी यहाँ भी पीछे है असम राज्य में। हम लोग बात कर लेते हैं झारखंड राज्य की। झारखंड में आप देख सकते हैं कि बीजेपी को तीन सीटें हैं, जबकि कांग्रेस को नौ सीटें और अदर पार्टियों को दो सीटें। तो झारखंड राज्य एक ऐसा राज्य जहाँ पे चौदह सीटें हैं, तो चौदह सीटें में मात्र बीजेपी को यहाँ पे तीन ही सीटें मिलेंगे, जबकि कांग्रेस को यहाँ पे नौ सीटें मिलेंगी। तो झारखंड में जो कांग्रेस का दबदबा बनाया है, इसलिए वहाँ पे इसका नौ सीटें मिल सकती हैं। हम बात कर लेते हैं पंजाब राज्य की। पंजाब राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे चौदह सीटें हैं। तो चौदह सीटों में जबकि दोस्तों वहाँ पे जो है अरविंद केजरीवाल का ही बहुत ही दबदबा है। तो ऐसे में वहाँ पर बीजेपी को मात्र तीन सीटें, जबकि कांग्रेस को नौ सीटें और अदर पार्टी को यहाँ पे दो सीटें मिल सकती है। अरविंद केजरीवाल की वजह से यहाँ पे कांग्रेस को यहाँ पे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल सकता है, इसलिए दोस्तों यहाँ पे कांग्रेस को नौ सीटें मिल सकती है। हम लोग बात कर लेते हैं जम्मू कश्मीर राज्य की। जम्मू कश्मीर राज्य एक ऐसा राज्य है जो अपने इतिहास में अभी तक कोई भी चुनाव यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं किया है Lok sabha का। तो Lok sabha के चुनाव ये पहली बार पार्टिसिपेट कर रहे थे। ऐसे में वहाँ पे छः सीटें हैं। तो छः सीटें में जम्मू कश्मीर में यहाँ पे बीजेपी ने तीन सीटों पे अपना दबदबा बनाए रखा है, जबकि कांग्रेस वहाँ पे दो सीटें पे और वहाँ की जो पार्टियाँ हैं वहाँ पे एक सीटें उन लोगों को मिल सकती है। तो ऐसे में जम्मू कश्मीर में बीजेपी का जो बड़ा दिखाई दे रहा है। हम लोग बात कर ले तो छत्तीसगढ़ राज्य की। छत्तीसगढ़ राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे ग्यारह सीटें हैं। ग्यारह सीटों में मात्र बीजेपी को वहाँ से चार सीटें मिल सकती हैं, जबकि वहीं पे कांग्रेस को पाँच सीटें मिल सकती हैं। तो ऐसे में और वहाँ की जो अदर पार्टियाँ हैं छत्तीसगढ़ की, उन लोगों को यहाँ पे दो सीटें मिल सकती हैं। तो ऐसे में छत्तीसगढ़ में कांग्रेस का एक एक सीट यानी बीजेपी की अपेक्षा एक सीट से बढ़त यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हम लोग बात करें उत्तराखंड राज्य के। उत्तराखंड राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे पाँच सीटें अवेलेबल हैं। तो पाँच सीटों पे यहाँ पे कांग्रेस का जो दबदबा, चार सीटों पे ही कांग्रेस का ही दबदबा है, जबकि बीजेपी का यहाँ पे सुपड़ा साफ होते हुए दिखाई दे रहा है। बीजेपी बड़ी मुश्किल से ही एक सीट यहाँ पे निकाल पाएगी, जबकि वहीं पे कांग्रेस पाँच सीटों में से चार सीटों पर दबदबा दबदबा बनाए रखी है। हम लोग बात करें त्रिपुरा राज्य की। त्रिपुरा राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे मात्र दो सीटें हैं। दो सीटों में बीजेपी एक सीट पे अपना दबदबा बनाए रखी है, जबकि कांग्रेस भी वहीं पे एक सीट पे दबदबा बनाए रखा है। तो ऐसे में दोनों पार्टियाँ आपस में त्रिपुरा राज्य में बराबर हैं। हम लोग बात करें अरुणाचल प्रदेश की। अरुणाचल प्रदेश एक ऐसा प्रदेश है जहाँ पे दो ही सीटें अवेलेबल है, तो जिसमें से एक बीजेपी को भी एक ही सीटें मिलेंगी, जबकि कांग्रेस को भी एक ही सीटें मिलेगी। तो ऐसे में ये दोनों जो दोनों पार्टियाँ आपस में इस राज्य में एकदम समान कंपटीशन में। यहाँ पे अगर दोनों सीटें कोई भी एक जीत जाता है तो बहुत ही अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ पे सर्वे के मुताबिक दोनों पार्टियाँ एक एक सीट हो निकाल सकती है। जहाँ के अरुणाचल प्रदेश के यहाँ पे अदर पार्टियाँ कोई भी सीट न जीतने की संभावना है। हम लोग बात करें तो राजस्थान राज्य के। राजस्थान राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे पच्चीस सीटें हैं। पच्चीस सीटों में से यहाँ पे बीजेपी दस सीटें निकाल, दस सीटों पे अपना दबदबा बनाए रखी है, जबकि कांग्रेस मात्र पाँच सीटों पे और अदर पार्टियाँ यहाँ पे दस सीटें निकाल सकती हैं। तो ऐसे में राजस्थान राज्य में जो है बीजेपी यहाँ पे दस सीटें निकाल सकती है, कांग्रेस भी पाँच सीटें और वहाँ की जो पार्टियाँ, अदर पार्टियाँ वहाँ पे दस सीटें वो अपना निकाल सकती हैं। तो ऐसे में राजस्थान राज्य में बीजेपी का भी दबदबा दिखाई दे रहा है। हम लोग बात कर लेते तेलंगाना राज्य की। तेलंगाना राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे इक्कीस सीटें हैं। इक्कीस सीटों में बीजेपी मात्र पाँच सीटें हैं, जबकि कांग्रेस यहाँ पे बहुत ही बड़ी मात्रा यानी पंद्रह सीटें, जबकि अदर पार्टी एक सीट। यहाँ पे जो है तेलंगाना राज्य में कांग्रेस का दबदबा दिखाई दे रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे तेलंगाना राज्य में टोटल पंद्रह सीटों पे अपना दबदबा बनाए रखा है कांग्रेस ने और बीजेपी मात्र बड़ी मुश्किल से यहाँ पे पाँच सीटें निकाल सक, निकाल पाएगी या नहीं, ये भी कंफर्म नहीं है, जबकि अदर पार्टियाँ जो एक सीट यहाँ से निकाल सकती हैं। हम लोग बात करें तो उड़ीसा राज्य के, उड़ीसा राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे इक्कीस सीट अवेलेबल है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पे इक्कीस सीट अवेलेबल है तो बीजेपी को भी, यहाँ पे बीजेपी को मात देखने को मिल रही है, क्योंकि बीजेपी यहाँ भी बड़ी मुश्किल से पाँच सीट निकाल पाएगी। और यहाँ पे वहीं पे कांग्रेस जो है पंद्रह सीटों पे अपना कब्जा बनाए यानी दबदबा बनाए रखा है और अदर पार्टी बड़ी मुश्किल से एक सीट निकाल पाएँगे। तो ऐसे में उड़ीसा राज्य में कांग्रेस को बहुत ही दबदबा है। हम लोग बात करते हैं गुजरात राज्य के। गुजरात राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे छब्बीस सीटें अवेलेबल है, तो जहाँ पे बीजेपी को बीस सीटें बड़ी यहाँ पर बहुत ही आसानी से मिल सकते हैं, जबकि वहीं पे कांग्रेस को बड़ी मुश्किल से पाँच सीटों पे अपना दबदबा बनाए रखना होगा और यहाँ पे अदर पार्टी को एक सीटें। यहाँ पे गुजरात में जो है कांग्रेस को पाँच सीटों से संतुष्ट करना पड़ेगा, क्योंकि बीजेपी का दबदबा गुजरात में पहले से ही रहा है, इसलिए बीजेपी यहाँ पर बीस सीटें निकाल सकती है और कांग्रेस एक सीटों से, पाँच सीटों से इसको संतुष्ट होना पड़ेगा। हम लोग बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश राज्य की। मध्य प्रदेश राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे उनतीस सीटें अवेलेबल है। यहाँ पे मध्य प्रदेश में भी बीजेपी का है बहुत ही दबदबा है, क्योंकि बीजेपी पिछले पिछले जो चुनाव हुआ था उसमें भी मध्य प्रदेश में जो दबदबा रहा था और इस चुनाव में भी सर्वे से दबदबा नज़र आ रहा है। बीजेपी को यहाँ पे उनतीस सीटों में से बीस सीटें बीजेपी को, जबकि कांग्रेस को पाँच सीटें और अदर पार्टी को चार सीटें बड़ी मुश्किल से निकल पा रही है। तो कांग्रेस को यहाँ पे बढ़त नहीं दिखाई दे रहा है, क्योंकि यहाँ बीजेपी का मध्य प्रदेश में जो है बहुत ही मजबूती दिख रहा है। हम लोग बात करें तमिलनाडु राज्य में, तमिलनाडु राज्य में आप देख सकते हैं बीजेपी बहुत ही मुश्किल से दो सीटें ही निकाल पाएगी और वहीं पे कांग्रेस जो बत्तीस सीट निकाल रही है और अदर पार्टियाँ जो है पाँच सीटों संतुष्ट लोगों को करना पड़ेगा। बीजेपी अपनी इज्जत बचा सकती है बस तमिलनाडु राज्य में, क्योंकि तमिलनाडु राज्य में जो है कांग्रेस का बहुत ही दबदबा है, इसलिए यहाँ पे बीजेपी अपनी जो है इज्जत बचा ले वही बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ पे बीजेपी को दो सीटें, कांग्रेस को बत्तीस सीटें और अदर पार्टी को पाँच सीटें मिल सकती है। हम लोग बात करें तो पश्चिम बंगाल राज्य की, पश्चिम बंगाल राज्य टोटल बत्तीस सीटें हैं, तो बत्तीस सीटों में यहाँ पे बीजेपी को कोई भी सीट वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो ऐसे में पश्चिम बंगाल यानी बंगाल में वहाँ पे ममता बनर्जी का सरकार रहा है, तो ऐसे में बीजेपी का सुपड़ा साफ होते हुए यहाँ पे बंगाल में नज़र आ रहा है। कोई भी वहाँ पे बीजेपी सीट नहीं जीत रही है। और बात कर लेते हैं कांग्रेस की, तो कांग्रेस वहाँ से बारह सीटें निकाल सकती है, जबकि वही अदर पार्टियाँ वहाँ की जो पार्टियाँ हैं तीस सीटें निकाल लेंगे। तो ऐसे में बीजेपी का जो है बंगाल में सुपड़ा साफ हो गया है। हम लोग बात कर लेते हैं महाराष्ट्र राज्य के। महाराष्ट्र राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे अड़तालीस सीटें हैं। अड़तालीस सीटों में बीस सीटें जो है बीजेपी का, जबकि पंद्रह सीटें कांग्रेस के पक्ष में और तेरह सीटें अदर पार्टियों के पक्ष में जा सकता है। तो ऐसे में बीजेपी जो है महाराष्ट्र में अपना कुछ दबदबा बनाए रखा है, इसलिए बीस सीटें वहाँ से निकाल सकती है। हम बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य के, उत्तर प्रदेश राज्य एक ऐसा राज्य है जहाँ पे भारत में सभी राज्यों से सबसे ज़्यादा सीट उत्तर प्रदेश में अवेलेबल है। तो ऐसे में माना जाता है कि उत्तर प्रदेश में जो सबसे ज़्यादा सीटें निकालता है सरकार उन्हीं को बनती है। तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी का आप देख सकते हैं कि साठ सीटें, जबकि कांग्रेस बड़ी मुश्किल से पंद्रह सीटें और अदर पार्टियां पाँच सीटें निकाल सकती हैं। तो ऐसे में उत्तर प्रदेश राज्य में बीजेपी का दबदबा रहा है पहले से भी। पहले दो बार चुनाव Lok sabha का हुआ था तो बीजेपी जो है उत्तर प्रदेश के बलबूते से ही अपनी सरकार केंद्र में बनाई थी और इस बार भी बना सकती है। तो ऐसे में आपकी क्या राय आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। एकदम सही सटीक जानकारी सही यहाँ पोल है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे सातवें चरण का एकदम सही opinion poll है। तो ऐसे में ये वीडियो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।